नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs YouTube channel. दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन किया जाता है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, इस चैनल पे आपको EPFO का बहुत सारा जो है कंटेंट उपलब्ध करवाया जाएगा, तो आप लोग के लिए स्पेशल जो है चैनल बन जाता है, तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। पेपर हम डिस्कस कर रहे हैं अभी 2017 का, जो EPFO में इन्फोर्समेंट ऑफिसर और अकाउंट ऑफिसर का पेपर हुआ था, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। 2017 का पेपर है, 2021 का पेपर मैंने पूरा डिस्कस कर दिया है, तो उसको देख लीजिएगा। और 2021 का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पे उपलब्ध है ऑफिशियल आंसर की के साथ, तो उसको भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में है। तो पार्ट सेकेंड है, एक वीडियो इसका और आएगा, उसके बाद जो है हम डिस्कस करेंगे। फिर 2015 का पेपर भी है, 2012 का है, 2004 का, कुल मिलाकर पाँच पेपर हम इस चैनल पर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, पीडीएफ का आपको इस टेलीग्राम से डाउनलोड करना है और आपके पास भी कोई भी क्वेश्चन पेपर होता है तो gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं। तो देखिए, 20 क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट में था, तो 21 नंबर क्वेश्चन है कि मानक ताप और दाब पर, यानी कि स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पर कौन सा जो यहाँ पर पदार्थ है वो प्रतिचुंबकीय नहीं है। तो देखिए, प्रतिचुंबकीय नहीं है तो यहाँ पर नहीं है पूछा जा रहा है, तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर पर लोहा जो है प्रतिचुंबकीय पदार्थ नहीं है, क्योंकि लोहा एक चुंबकीय पदार्थ है, तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा डी लोहा, जबकि सोडियम क्लोराइड यानी कि NaCl, उसके बाद नाइट्रोजन और पानी, ये आपको प्रतिचुंबकीय पदार्थ है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी में उच्चतम विलेयता वाली गैस निम्नलिखित में से कौन सी गैस है। तो देखिए, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको आंसर होगा बी अमोनिया। तो अमोनिया अगर बात करते हैं तो प्रिस्टले जो है 1771 में, 1771 ईस्वी में अमोनिया गैस की नौसादर को चूने के साथ गर्म करके प्राप्त की थी। तो अमोनिया का औद्योगिक रूप से उपयोग बर्फ बनाने के कारखाने तथा जो है उर्वरक के रूप में भी किया जाता है। अमोनिया पानी में उच्च विलेयता वाली गैस है। तो यही पूछा जा रहा है कि पानी में उच्च विलेयता वाली गैस कौन सी है, तो अमोनिया NH3 इसका जो है फार्मूला है, ये भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब देखिए, विरंजक चूर्ण में क्या होता है, तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम जो है हाइपोक्लोरेट होता है। तो ये ध्यान रखना है, हाइपोक्लोरेट होता है, हाइपोक्लोरेट इसका जो है नाम होता है, जिसको फार्मूला होता है C A O C L two, C A O C L two इसका जो है आपको रासायनिक नाम hypochlorite C A O C L two formula होता है। तो इसमें देख सकते हैं ऑप्शन के अनुसार इसमें क्लोरीन होती है, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर सी सही होगा।
इसके निर्माण में क्लोरीन गैस का प्रयोग किया जाता है। इसको ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है। तो ब्लीचिंग पाउडर भी कहा जाता है विरंजक चूर्ण को, और पीने योग्य जल को शुद्ध करने में इसका उपयोग किया जाता है। यानी कि विरंजक चूर्ण को क्या बोलते हैं, तो ब्लीचिंग पाउडर भी बोलते हैं। C A O C L two भी इसको फार्मूला है, हाइपोक्लोरेट इसको बोलते हैं, और इसको जो है पीने योग्य जल को शुद्ध करने में इसका उपयोग किया जाता है। अब देखिए चिकनगुनिया का कारणात्मक कारक कारक क्या है। तो चिकनगुनिया का कारणात्मक कारक आपसे पूछा जा रहा है कि कौन है, तो वायरस इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि विषाणु इसका करेक्ट आंसर होगा। चिकनगुनिया बुखार के खिलाफ कोई अभी टीका नहीं है। यह एक मच्छर जनित बीमारी है। यह वायरस संक्रमित मादा एडिज मच्छर, यानी कि मादा जो एडिज मच्छर है उसके काटने से होता है। तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि वायरस के कारण होता है और मादा मच्छर एडिज के काटने से होता है। अब देखिए क्वेश्चन है कि बायो रीमेडिएशन, जो बायो रीमेडिएशन एक तकनीक है, इस तकनीक का बड़े पैमाने पर उपयोग किसके नियंत्रण के लिए किया जाता है? तो दोस्तों, तो भारी धातु प्रदूषण को के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो बायो रीमेडिएशन तकनीक का बड़े पैमाने पर उपयोग भारी धातु प्रदूषण नियंत्रण के लिए किया जा रहा है। भारी धातु जैसे कि आपको आर्सेनिक ध्यान रखना है, कैडमियम, क्रोमियम, कॉपर, निकेल, तो इस तरह से आपको इसके इससे रिलेटेड है। तो करेक्ट आंसर होगा हो डी। यहाँ पर देखिए आंसर आपको मार्क किया हुआ है, क्योंकि पीडीएफ जब डाउनलोड करेंगे तो इसका जो है आप लोग रिवीजन करने के रूप में उपयोग कर सकते हैं। तो भारी धातु प्रदूषण के लिए बायो रिमेडिएशन एक तकनीक का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए क्वेश्चन है कि कुछ ऐतिहासिक स्मारकों की सुंदरता कुछ सक्रिय जीवों की वृद्धि के कारण बहुत प्रभावित हो रही है। ये सक्रिय जीव किस समूह से बिलोंग करते हैं? तो लाइकेन से बिलोंग करते हैं। तो देखिए लाइकेन आपको ध्यान रखना है कि पारस्परिक जो संबंध होते हैं कवक और शैवाल से। तो लाइकेन क्या होता है? कवक और शैवाल का जो परस्पर संबंध होते हैं उससे होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसी से जो है यहाँ पर आपको जो ऐतिहासिक स्मारक की सुंदरता जो है बिगड़ रही है, तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है, इम्पोर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसमें एक जंतु के साथ साथ एक पादप की भी विशेषताएं होती है? तो क्या जंतु के साथ साथ पादप की विशेषता इनमें से किसमें होती है? तो यहाँ पर युगलिना इसका करेक्ट आंसर होगा, युगलिना इसका करेक्ट आंसर होगा। तो युगलिना जिसमें एक जंतु के साथ साथ पादप की भी विशेषताएं हैं, तो युगलिना एक प्रोटेस्ट जीव है जिन्हें यूकैरियोटिक डिमेन और जीनस युगलिना में वर्गीकृत किया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आमतौर पर युगलिना छोटे तालाब, खाई, नदी, बैकवाटर में पाया जाता है।
क्वेश्चन है कि भंडारित खाद्यान्नों को कीटों से बचाकर रखने हेतु किसान प्राय किन प्राय उनके साथ क्या मिला देते हैं? तो देखिए गांव में अक्सर मैंने भी देखा है कि भंडारित जो खाद्यान्न होते हैं कीट से बचाने के लिए नीम के पत्ते का उपयोग करते हैं। तो ये आपको नेचुरल तरीके से इसका जो है प्रिजर्वेशन किया जाता है कीटों से बचाने के लिए। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर ए होगा, नीम के पत्ते जो है रख लेते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि 19वीं सदी में भारत में आर्थिक विकास की कमी के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारण जो है जिम्मेदार थे? तो देखिए पहला है कि आधिकारिक तौर पर ब्रिटिश सरकार अहस्तक्षेप की नीति से वचनबद्ध थी, किंतु वास्तव में यह एक विभेदात्मक हस्तक्षेप की नीति थी। बिल्कुल सही है। यूरोपीय उद्यमियों के संबंधन बैंकों और एजेंसी घरों के साथ थे, जबकि भारतीयों को स्वजन, परिवार व जाति के लोगों पर निर्भर रहना पड़ता था। बिल्कुल सही है। जब बागानों का अंतरण व्यक्तिगत पूंजीगत के स्वामित्व में किया गया तब देशीय निवेशकों की जानबूझकर उपेक्षा की गई। ये भी सही है। तो करेक्ट आंसर होगा D, one two and three are correct. तो यहाँ पर तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब देखिए क्वेश्चन है कि किस समाज सुधारक की आत्मकथा जिसका शीर्षक लुंगी बैंक 1890 के दशक में पूना में महिलाओं के लिए विश्वविद्यालयों की स्थापना करने के उसके अनुभव के बारे में बताती है। तो वो समाज सुधारक थे धोंडो केशव कर्वे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा, धोंडो केशव कर्वे करेक्ट आंसर होगा। तो 19वीं सदी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 1890 के दशक में पूना में महिलाओं के लिए विद्यालयों की स्थापना करने के अनुभव के बारे में बताती है। शीर्षक है लुकिंग बैक, लुकिंग बैक है जिसका शीर्षक, तो यानी कि धोंडो केशव कर्वे की आत्मकथा है लुकिंग बैक। तो लुकिंग बैक जो है शीर्षक है। अब देखिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम महानिदेशक जो है, यानी आपको ध्यान रखना है कि प्रथम महानिदेशक कौन थे, तो अलेक्जेंडर कनिंघम। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जिसको इंग्लिश में बोलते हैं archaeological survey of India, short में एएसआई के प्रथम महानिदेशक अलेक्जेंडर कनिंघम थे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा, अलेक्जेंडर कनिंघम। 1871 में पुरातत्व सर्वेक्षण को सरकार के एक विभाग के रूप में गठित किया गया था। तो इसका गठन क्या 1871 ईस्वी में किया गया था, ये भी आपको जरूर ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कृति प्रसिद्ध समाज सुधारक बेगम रुकैया की नहीं है? तो देखिए बेगम रुकैया की इसमें से नहीं कौन सा है, तो सबसे पहले जानिए बेगम रुकैया का जन्म बंगाल में हुआ था। कब? तो 1880 में। 1880 में बंगाल में जो है समाज सुधारक बेगम रुकैया का जन्म हुआ था। इनकी प्रसिद्ध रचनाएं थी पिपासा, मोतीचूर, पिपासा था, मोतीचूर था, उसके बाद पद्माराग था, सुल्तान सुल्तान सुल्तानास ड्रीम थी, स्त्री जाति अवनति लेख, अर्धांगिनी गृह, तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो गृह था, सुल्तानास ड्रीम था, अर्धांगी था, जबकि मदर इंडिया इनकी कृति नहीं है। तो मदर इंडिया जो है आपको ध्यान रखना है कैथरीन मेयो की रचना है। तो कैथरीन मेयो के द्वारा मदर इंडिया की रचना की गई थी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता मुगल इतिवृत्तियों की नहीं है। तो मुगल इतिवृत्तियों की नहीं है। तो देखिए इसमें इनमें घटनाओं का एक सतत कालानुक्रमिक अभिलेख प्रस्तुत किया गया, बिल्कुल सही है। ये मुगलों के बारे में तथ्यात्मक जानकारी के संग्रह थे, बिल्कुल सही है। इनसे हम यह समझ पाते हैं कि साम्राज्यिक विचारधाराएं किस तरह से उत्पन्न और प्रसारित हुई थी, ये भी सही है। इनमें इतिवृत्तियों के लेखों की संक्षिप्त जीवनियों दी गई है, बिल्कुल गलत है ये। तो आंसर डी यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन एक प्रवासी भारतीय नागरिक जिसको over overseas citizen of India के रूप में जानते हैं इंग्लिश में, के बारे में सही नहीं है। तो नहीं पूछा रहा है। तो देखिए एक ओसीआई किसी दूसरी देश का नागरिक होता है, बिल्कुल सही होता है, दूसरे देश का नागरिक होता है, लेकिन ओसीआई कार्ड जो है प्राप्त कर सकते हैं। एक ओसीआई के पास भारत आने के लिए एकाधिक प्रवेश दीर्घकालिक वीजा होता है, बिल्कुल सही है। एक ओसीआई सभी मामलों पर एनआरआई के, तो देखिए एनआरआई के बराबर नहीं होता है, तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है। एक ओसीआई सार्वजनिक रोजगार में अवसर की समानता के मौलिक अधिकार का हकदार भी नहीं है, तो ये भी सही है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा सी। अब देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता आधार, वित्तीय और अन्य उपदानों, लाभों तथा सेवाओं का लक्षित वितरण अधिनियम 2016 यानी कि UIDAI act 2016 है, उसके प्रावधानों में नहीं है। तो देखिए नहीं है मतलब उसमें से आपको ध्यान रखना है केवल भारत के नागरिक ही इस अधिनियम के तहत नामांकन के हकदार हैं, बिल्कुल गलत है ये। यही जो है करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा, तो ए इसका सही उत्तर होगा। जबकि नामांकन के लिए जनांकिकीय एवं जीवमितीय दोनों सूचनाएं देनी पड़ती है, बिल्कुल सही है। इस अधिनियम के तहत नामांकन एवं प्रमाणीकरण की जिम्मेदारी भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि UIDAI के यानी कि unique identification development authority of India के पास है, बिल्कुल सही है। व्यक्तियों की पहचान की सुरक्षा सुनिश्चित करना विशिष्ट पहचान प्राधिकरण का दायित्व है, ये भी बिल्कुल सही है। अब देखिए क्वेश्चन है कि बलात् श्रम अथवा बेगार भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में है। तो देखिए जबरन जो है श्रम, बलात् श्रम, ये सब जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेईस में लिखा गया है। तो चाइल्ड लेबर जबकि चौबीस से संबंधित है। उसके बाद अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद सत्रह में है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर रोजगार में समानता के अवसर जो है आपको अनुच्छेद सोलह में है। और right to speech and freedom यानी कि बोलने की आज़ादी वगैरह ये सब जो है आपको अनुच्छेद उन्नीस में है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा डी, अनुच्छेद तेईस में जो है बलात् श्रम अथवा रोजगार से बेगार से संबंधित है।
क्वेश्चन है कि भारत की संविधान सभा के निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो देखिए नहीं पूछा रहा है, तो देखिए संविधान सभा को उन सदस्यों से बनाया गया था जो प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित थे, बिल्कुल सही है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को तो इसी में जो है अस्थायी अध्यक्ष जो है सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था। फिर 11 दिसंबर को जो बैठक हुई थी उसमें जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष जो है चुना गया था। उसके बाद देखिए प्रत्येक प्रांत में सीटें तीन मुख्य समुदाय मुस्लिम, सिख और सामान्य थे में उनकी अपनी अपनी आबादी के अनुपात में बांटी गई, ये भी सही है। जबकि भारत के राज्यों के प्रतिनिधियों के मामले में चयन की विधि भारत के गवर्नर जनरल द्वारा निर्धारित किया, ये बिल्कुल गलत है। तो आंसर यहाँ पर डी सही होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सांविधिक निकाय नहीं है? तो देखिए सांविधिक निकाय इनमें से कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर दोस्तों देखिए भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि गलत है क्योंकि साम सांविधिक निकाय नहीं है। तो देखिए सांविधिक निकाय जो है यहाँ पर है, यहाँ पर होना चाहिए क्योंकि संवैधानिक निकाय यहाँ होना चाहिए। संवैधानिक क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आपको देखिए वित्त आयोग 280 आर्टिकल में है, निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 में है, जबकि राष्ट्रीय महिला आयोग यहाँ पर सांविधिक निकाय है, सांविधिक निकाय है जबकि संवैधानिक निकाय नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है राष्ट्रीय महिला आयोग, क्योंकि इसकी स्थापना जो है आपको उन्नीस सौ बानवे के अधिनियम के द्वारा जो है लाया गया था। राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में इसका गठन किया गया था। तो ये आपको सांविधिक निकाय है, जबकि संवैधानिक निकाय ऊपर में तीनों दिए गए हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता एकाधिकार स्पर्धा की नहीं है? तो देखिए बाजार में खरीदारों और बेचने वालों की बड़ी संख्या, बिल्कुल ये सही है। विभेदित उत्पादों से बाजार बनता है, बिल्कुल सही है। बाजार में उत्पाद समाजातीय होता है तो समजातीय होता है, बिल्कुल एक नहीं है स्पर्धा की। विक्रय संवर्धन के लिए बिक्री लागतों का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल ये सही है। अब देखिए क्वेश्चन है कि आर्थिक लागत की तुलना में सामाजिक लागत अधिक होती है, इसका कारण यह है कि दर्शक को यानी कि वाई स्टैंडर्ड्स द्वारा वहन की गई लागत धनात्मक होती है, तो ये बिल्कुल सही है। तो सी आंसर सही होगा। क्वेश्चन है कि आपको ध्यान रखना है कि कोयले पर सौ सौ रुपया प्रति टन का उपकर निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आता है? तो देखिए यहाँ पर कोयला होगा, कोयले, तो कोयले पर सौ रुपया प्रति टन का उपकर यानी कि सेस लगाया जाता है, तो सेस को उपकर बोलते हैं, यानी कि सौ रुपया पर यानी कि कोयले पर सौ रुपया प्रति टन यानी कि एक टन पर सौ रुपया का सेस लगाया जाता है कोयले पर, तो ये कार्बन कर के रूप में लगाया जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा, कार्बन कर इसका सही उत्तर होगा।
क्वेश्चन है कि मूल यानी कि कोर मुद्रास्फीति सकल यानी कि हेडलाइन मुद्रास्फीति से भिन्न है, क्योंकि मूल मुद्रास्फीति यानी कि कोर जो इन्फ्लेशन होता है वो जो है कीमत सूचकांक में अस्थिर स्वरूप की वस्तुओं की उपेक्षा कर देती है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा। अब देखिए निम्नलिखित में से कौन चॉइस ऑफ टेक्निक्स पुस्तक का लेखक है? तो देखिए चॉइस ऑफ टेक्निक्स पुस्तक के लेखक हैं ए के सेन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा। ए के सेन के द्वारा जो है चॉइस ऑफ टेक्निक्स जो है पुस्तक लिखी गई है और ए के सेन एक नोबेल पुरस्कार विजेता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए क्वेश्चन है कि ऐसे संघ को क्या कहा जाता है जिसकी सदस्यता में बहुत से उद्योगों, रोजगार और शिल्पकारी में कार्य करने वाले कामगारों को शामिल किया जाता है, तो उसे सामान्य संघ बोला जाता है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी सही होगा। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि औद्योगिक संबंधों का निम्नलिखित में से कौन सा एक परिप्रेक्ष्य इस परिकल्पना पर आधारित है कि दोनों ही दल यानी कि आर्थिक मजदूरी और लाभ और साथ ही साथ राजनीतिक यानी कि नियंत्रण शक्ति के लिए प्रयास करते हैं और उनके पास अवसर होता है, तो बहुवादी परिप्रेक्ष्य इसको बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर ए सही होगा। तो दोस्तों 45 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, तो एक वीडियो और आएगा इस 2017 वाले प्रश्न का, उसके बाद 2017 का कंप्लीट होने के बाद फिर 2015 का, फिर 2012 का, फिर 2004 का पेपर हम डिस्कस करेंगे। तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लेना है। सो thank you दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।